Let's do question number 17th of xi 6b that is coordinate geometry. Question number 17th is in what ratio is the segment joining a, b divides by the x-axis? वो कह रहा है कि किस ratio में a, b divide की गई x-axis से, right? Also find the coordinates of the point of division. और हमें coordinates भी find करने हैं division के. मान लीजे ये एक a, b है हमारी a और b. इसे एक line ने x-axis ने हमारा divide किया. x-axis से divide हुआ है, तो obviously x एक point होगा और y 0 होगा. क्यों? देखिए, अगर हमारा ये graph होता है और x-axis किसी को divide करती है, तो x-axis कब divide करी है? जब ये ऐसे कोई a, b है और x-axis divide करी है, तो यहाँ पे जो point होगा, वो क्या होगा? x होगा और 1 0 होगा, right? क्यों? क्योंकि x-axis पे है, तो x-axis का कोई भी number हो सकता है, तो इसलिए हमने x बाना है, और y कुछ नहीं होगा x-axis पे, तो इसलिए उसको 0 मान लिए, right? अब a कितना है हमारा? 2 and minus 3, 2 and minus 3, और b है हमारा 5 and 6, 5 and 6, अब ये कह रहा है question में, कि हमें एक तो ratio बतानी है, और इसका x की coordinate का x-coordinate बताना है, कि x कितना है, तो कैसे निकालेंगे? हमें ratio नहीं पता, तो हम इसको let कर लेते हैं, let the ratio be, ratio be m is to n है, ratio, अब m is to n है, और यहाँ x variable है, तो x की value न निकालके, सबसे पहले हम y की value निकालेंगे, जिससे की हमें m is to n पता चल जाए, और उसके बाद हम x की value निकालेंगे, तो y क्या आएगा हमारा? y का formula होता था हमारा m y2 plus n y1 upon m plus n, अब यह हमें पता है x है, यह हमें पता है y है, यह हमें पता है x1 है, यह x y1 है, यह x2 है, और यह y2 है, तो अब हमारा y कितना हो गया? that is 0 equals to m, y2 कितना है? y2 is 6 plus n, y1 है हमारा minus 3 upon m plus n, अब m plus n इधर गया, तो 0 से multiply होते ही 0 हो गया, तो 0 equals to 6m plus minus minus 3n, देखिए, plus minus minus 3n, अब m और n की values अलग लगा गए, मतलब हम n की values दूसरी साइड ले गए, इधर ले गए, तो यह plus की होगी, तो 6m equals to 3n था, यह लिख दिया, अब m upon n, मतलब यह n में नीचे ले आए, यह m के, तो यह 6 भी नीचे ले आओंगी, 3 के 3 upon 6, 3 upon 6 को क्या लिख सकते हैं, 1 upon 2, तो m upon n कितना आ गया, that is 1 upon 2, तो ratio कितनी आ गई, ratio is, तो 1 is 2, 2, 1 is 2, 2 आगे ratio, अब हमें क्या निकालना था, इस x की value निकालनी थी, तो formula लगाएंगे x का, x का formula होता था, m x2 plus n x1 upon m plus n, तो x तो x ही रहेगा, देखिए, यहाँ पे अगर आप देखेंगे x तो x ही है, x2 है हमारा 5 और x1 है 2, तो m है हमारा 1, x2 है 5, plus n है हमारा 2 और x1 है हमारा 2, upon m plus n, that is 1 plus 2, तो यहाँ गे x equals to 5 ones of 5, 2 twos of 4, upon 3, तो यहाँ गे x equals to 9 upon 3, that is 3, तो हमारा coordinate क्या हो गया, हमारा coordinate, coordinates of p हो गए हमारे 3 and 0 is the answer,